हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है इस यूट्यूब वीडियो में। और आज हम बात करेंगे आने वाले वीक के लिए निफ्टी का एनालिसिस करेंगे। उससे पहले एक छोटा सा DISCLAIMER है कि ये video only for educational learning purpose से बनाया जा रहा है, ना कि ट्रेडिंग पर्पस से। कोई भी खरीद बेच अपने स्टडी एनालिसिस पे कीजिए, अगर हमारे व्यू पे करते हैं और प्रॉफिट या लॉस होता है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारा इस चैनल का बिल्कुल भी नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट थिंग कि निफ्टी की जो क्लोजिंग हुई है, निफ्टी की क्लोजिंग अच्छे खासे लेवल पे हुई है पंद्रह हज़ार एक सौ तिरसठ, जो दस पॉइंट नीचे की तरफ बंद हुआ है, लेकिन ऊपर के लेवल से नीचे होते हुए दिखेगा और नीचे के लेवल से ऊपर बिल्कुल सेंटर पॉइंट पे बंद हुआ है। आने वाला वीक जो कल मंडे से 15thFEB से स्टार्ट होने वाला है, उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल जो ये ब्रेकआउट लेवल है पंद्रह हज़ार दो सौ चौदह से पंद्रह दो सौ अड़तालीस, ये है फ्यूचर का लेवल। और फ्यूचर का प्रीमियम जो है मात्र माइनस वन है, तो फ्यूचर और कैश में ज़्यादा अंतर नहीं है, तो आप इसको कैश पे अप्लाई कर सकते हैं। आने वाले ट्रेडिंग सेशन में प्रीमियम घट भी बढ़ भी सकता है, तो इसको कैश का लेवल ही समझो आप कि पंद्रह हज़ार दो सौ पचास का एक लेवल है, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस होगा। और इम्पोर्टेंट सपोर्ट जो है ये एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट है पंद्रह हज़ार एक सौ आठ के नीचे और पंद्रह हज़ार सेवेंटी फाइव के नीचे, मीन्स फिफटीन थाउजेंड सेवेंटी फाइव एक लैंडमार्क तैयार करेगा जो बार बार वहाँ पे बॉटम भी बना रहा है। आप देखेंगे फ्राइडे का जो लो है फिफ्टीन थाउजेंड एट्टी वन और फिफ्टीन थाउजेंड सेवेंटी फोर, और एक major breakdown level, weekly breakdown level देखा जाए तो फिफ्टीन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव ये एक मेजर ब्रेकडाउन लेवल है। और ऊपर जो ब्रेकआउट लेवल है fifteen thousand three hundred, three hundred के ऊपर जाएगा, मीन्स कि इंट्राडे लेवल पे देखा जाए तो टू फिफ्टी क्रॉस करता है तो इंट्राडे में थ्री फोर्टी का एक मेजर रेजिस्टेंस फेस करेगा, और थ्री फोर्टी के ऊपर क्लोज हो जाना it's means weekly breakout हो जाना, जिसका टारगेट मिनिमम टारगेट फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड निकल के आता है इस हफ्ते के लिए। तो आने वाला ट्रेडिंग सेशन डिसाइड करेगा कि पंद्रह दो सौ पचास और पंद्रह तीन सौ पचास के आसपास ऊपर की लेवल की क्लोजिंग होती है या कंसोलिडेट करना है अगर निफ्टी को है। एज पर my view मेरे हिसाब से क्या होना चाहिए, दो सौ पचास से लेकर के सेवेंटी फोर, ये जो कंसोलिडेशन रेंज जो पिछले दो दिनों तीन दिनों से देखा जा रहा है, इसी के रेंज में ट्रेड होना चाहिए मंडे के लिए। और ट्यूसडे को कहीं ना कहीं ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन की तैयारी हो सकता है। चांसेज क्या है, सिक्सटी परसेंट चांसेज है कि पंद्रह हज़ार पच्चीस का जो वीकली ब्रेकडाउन लेवल है ये कहीं ना कहीं टूट सकता है आने वाले ट्रेडिंग सेशन में। तो कल बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सेशन होने वाला है।
जो कि रेंज पिछले हफ्ते का जो रेंज था, लास्ट दो दिन का ट्रेडिंग रेंज, उसी रेंज में ट्रेड होगा और मंडे फाइनली इस रेंज को ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन करने की तैयारी पूरी पूरी करेगा। तो इसी के साथ इस निफ्टी के एनालिसिस के साथ इस वीडियो को वाइंड अप करते हैं। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए कि कैसा लगा। और भी मोर वैल्यूएबल एनालिसिस जानने के लिए इस चैनल को लोगों के बीच में शेयर कीजिए अगर रेगुलर बेसिस पे आपको अपडेट चाहिए। और जो मेंबर्स जोन के लोग हैं उनके लिए मैं बैंक निफ्टी और अदर स्टॉकों की एनालिसिस करूंगा अदर वीडियो में। इसी के साथ इस वीडियो को वाइंड अप करते हैं। Thanks for watching this video. Okay, bye.